अपने थोर भैया के Extraction MOVIE का सेकंड पार्ट आ चुका है भाई लोग, Netflix पर अवेलेबल है हिंदी में भी। तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। रिव्यू से पहले अगर आप भी पहनना चाहते हो मेरी तरह फ्लैश की कूल टी शर्ट्स तो जाओ रेडवुल्फ डॉट इन पर, जहां फ्लैश की टी शर्ट्स तो मिलेंगी ही, और तो और आपके सारे फेवरेट सुपर हीरोज की टी शर्ट्स और बाकी मर्चेंडाइजेस भी आप सस्ते में खरीद सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, गो एंड चेकआउट। देखो, सिंपल एंड बेस्ट अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आपको Action ही Action पसंद है तो ये movie one of the best action sequences से भरी है। दो घंटे की मूवी है जिसमें से अगर स्टार्ट एंड एंड क्रेडिट वगैरह छोड़ दिए जाए तो सिर्फ एक घंटा पचास मिनट की एकदम फास्ट पेस्ड मूवी है, जिसमें ऑलमोस्ट एक घंटा बीस मिनट तो सिर्फ Action ही Action है। बाकी तीस मिनट में आपको इस फिल्म की स्टोरी बताई जाती है और एक इक्कीस मिनट का वन टेक Action सीक्वेंस भी है जो इस फिल्म का सेलिंग पॉइंट भी है। मैंने लिटरली वो बीस इक्कीस मिनट फिर से देखे कि कहीं तो मुझे इसमें कैमरा कट वगैरह मिल जाए, लेकिन ना। और इसके लिए तो हैट्स ऑफ है मेकर्स को। प्रिसाइजली अगर कहूं तो मूवी के छब्बीसवें मिनट से लेकर Action जो स्टार्ट होता है वो धीरे धीरे करके एक एक लेवल अप हो जाता है, सीधा सैतालीसवें मिनट तक, जिसमें फर्स्ट लेवल है prison break, second level prison break के बाद वहां के सोल्जर से लड़ाई, वहां से निकलने के बाद गाड़ी में लड़ाई, वहां से निकलने के बाद ट्रेन में लड़ाई और लास्ट में हेलीकॉप्टर्स की तबाही। वाह भाई साहब। और इस बीच में कैमरा वर्क जिस तरीके से यूज किया गया है, एक्टर्स ने जैसे परफॉर्म किया है, सीजीआई वीएफएक्स का फ्लॉलेस इस्तेमाल जो हुआ है, हम लोग सोच भी नहीं सकते कि कितनी मेहनत लगी होगी ये इक्कीस मिनट का non stop action sequence shoot करने में। हालांकि यह मेकर्स ने ही बोला है कि वो नो विजिबल कट्स है, मतलब ओरिजिनली सीन्स को कट कट करके ही जोड़ा गया है, लेकिन वो हमें ऐसा लगता है कि वो Non Stop ही होगा, जो देखते हुए बहुत मजा आएगा और आपकी आंखें भी फटी की फटी रह जाएगी। I mean Adipurush देखी है और वो दिमाग से निकालना चाहते हो तो इसे देखो, धन्य हो जाओगे आप। स्टोरी पिछले पार्ट से ही कंटिन्यू होती है जहां टाइलर ऑलमोस्ट डेड हो चुका था, बट आफ्टर that उसके दोस्त वगैरह उसे बचाते हैं एंड उसके बाद उसको एक और मिशन मिलता है जो इस बार थोड़ा पर्सनल है। अब वो मिशन क्या है वो तो आपको मूवी में ही देखने को मिलेगा, लेकिन मुझे पर्सनली लगा कि यहाँ स्टोरी बस थर्टी परसेंट है और Action सेवेंटी परसेंट, या स्टोरी ट्वेंटी परसेंट और Action एटी परसेंट। नहीं, स्टोरी टेन परसेंट और Action नाइंटी परसेंट है। अच्छा, फिल्म हिंदी में तो डब है, लेकिन इसे आप इंग्लिश में देखो या हिंदी में, इसमें बहुत से सीन जॉर्जियन लैंग्वेज में है जिसको डब नहीं किया गया है। That is kind of awkward. लेकिन नीचे हिंदी या इंग्लिश में सबटाइटल्स जरूर मिल जाएंगे, जो एक आध दो सीन के लिए चल भी जाता, लेकिन ऐसा जब बार बार होता है तो स्क्रीन से ज्यादा आपकी नजर नीचे सबटाइटल्स पर रहती है और वो सबटाइटल पढ़ने से पहले ही स्क्रीन भी चेंज हो जाती है, तो सीन को अच्छे से समझने में शायद दिक्कतें आ सकती है। पढ़ने में अच्छे हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो पॉज करने का ऑप्शन तो है ही आपके पास। बाकी मूवी का जो सिनेमैटिक एक्सपीरियंस है, अगर वो थिएटर में दिखाते, बड़े पर्दे पर दिखाते तो ज्यादा मजा आता। एनीवेज, मूवी की एंडिंग ऐसी की गई है कि इसका थर्ड पार्ट भी आपको देखने को मिलेगा और मैं तो पर्सनली जरूर वेट करूंगा। Action लवर्स के लिए ये मूवी मस्ट वॉच है, जाइए और Netflix पर जरूर देखिए।
ओह, Netflix पे नहीं देखोगे? ओके ओके, पता है कहाँ देखोगे। मेरी तरफ से इस मूवी को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स और मेरी डिस्क्रिप्शन के लिंक से redwolf.in पर विजिट करना मत भूलना। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।